नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel earn to tips में। मैं आपका दोस्त विजय। आज मैं इस वीडियो में ऐसे बिजनेस के बारे में बात कर रहा करने जा रहा हूं जो कि आपको कम पैसों से भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो ज़्यादा पैसे लगाकर भी आप बिजनेस कर सकते हैं। और ये ऐसा बिजनेस है जो कि आज जो हर कंट्री में इसकी जो डिमांड है बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि इसकी जो खपत है वो बढ़ हर दिन बढ़ती जाती है। तो मैं आज इस वीडियो में बात कर रहा हूँ जो कि Poultry farm की। दोस्तों, आपको अगर Poultry farm करना है अपना बिजनेस स्टार्ट, तो आप कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या आपको चाहिए, कितने पैसों में ये स्टार्ट कर सकते हैं, तो मैं आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिया और बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलते रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको दोस्तों बता दूं कि सबसे पहले आपको ऊपर से जो कवर है कवरिंग करना पड़ेगा, या अगर आपके पास कम पैसा है तो आप एक लकड़ी का सेट बना सकते हैं, जिससे कि कम इन्वेस्टमेंट होगा उसमें। और साइड से अगर जाली लगा सकते हैं तो बेटर रहता है, क्योंकि बाहर से जो आवारा पशु या जानवर हैं वो अंदर नहीं आएंगे, तो उससे रोक हो जाएगी, क्योंकि जो आपके जो चिक्स हैं यानी कि जो मुर्गी के जो बच्चे हैं उनको नुकसान नहीं पहुंचेगा। और दूसरी बात बता दूं दोस्तों मैं, अगर आपके पास पैसा ठीक है, अच्छा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप जब शेड बनाएंगे तो जो चादर आती है सीमेंट वाली, आप उससे भी बना सकते हैं और साइड से जाली लगा के या कवरिंग करके आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप जब चिक्स खरीदेंगे मार्केट से तो आपको आसानी से एक चिक्स का जो प्राइस होता है समथिंग इलेवन से ट्वेंटी रुपीज़ में आपको आराम से मिल जाता है। और जो उसका वेट होता है समथिंग सौ से डेढ़ सौ ग्राम का उसका वेट होता है। और उसको जब आप अपने Poultry farm में रखेंगे तो आपको नीचे सबसे पहले जो सो फर्श है उसको आपको सबसे नीचे जो न्यूज़पेपर अगर बिछा के करेंगे तो अच्छा रहेगा। जो इंग्लिश न्यूज़पेपर आता है आप उसको बिछाएंगे, क्योंकि वो ज़्यादा दिन तक टिक जाता है। जो हिंदी न्यूज़पेपर होता है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो वो आप मेरे आ, मेरा जो आइडिया है वो आप इंग्लिश चैनल नीचे जो इंग्लिश जो न्यूज़पेपर का जो पेपर आता है आप उसे नीचे बिछाएंगे। उसके बाद में जो चावल का जो छिलका होता है आपको उसके डाल देना है, क्योंकि जो नीचे से जो चिक्स हैं, जो यानी कि मुर्गी के बच्चे हैं, उनको नीचे से मॉइस्चर ज़्यादा नहीं मिलेगा। और जो चावल का छिलका होता है वो भी आरामदायक होता है, जो पोल्ट्री होता है उसको आराम से कंफर्टेबल रहता है। और तो दोस्तों मैं बता दूं मैं आपको और इसके लिए आपको एक जो आपको मैं वीडियो में देख रहे हैं कंटेनर हैं, जो कि कंटेनर टू टाइप से के हैं, जो कि एक कंटेनर में इनका खाना है, जो कि दाना बोलते हैं हम। जब छोटे हमारे चिक्स हैं तो हम इन्हें छोटा दाना का जो फ़ूड आता है, इनका जो खाना होता है दाना, वो छोटा खिलाएँगे। जैसे जैसे ये ग्रो करते जाएँगे तो उनका भी जो दाने की जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ा देंगे, प्लस में जो दाने का जो छोटा है वो बड़ा कर देंगे, जिसके जो, जो छोटा चिक्स होता है वो जो दाने जो छोटा छोटा होता है उसे डाइजेस्ट करने में आराम से डाइजेस्ट कर सकता है। अगर उसे आप बड़ा दाना देंगे तो वो नुकसान भी कर सकता है उस चिक्स को, तो उसको इंजर हेल्थ के लिए नुकसानदायक है। और दूसरा जो कंटेनर होता है दोस्तों, मैं बता दूं आपको, उसमें पानी रखना होगा जो कि चिक्स आराम से पानी को पी सकें। और सबसे बड़ी बात होती है दोस्तों, अगर आप Poultry farm या चिक्स जो फार्म अगर अपना बिजनेस स्टार्ट कर रही हो तो उसमें आपको सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि उसका टेम्परेचर होता है जो आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अगर टेम्परेचर मेंटेन नहीं होगा तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि अगर जैसे सर्दियों में अगर टेम्परेचर आपने मेंटेन नहीं किया, सर्दी है तो एक के ऊपर एक जो चिक्स हैं वो कोने में जाके इकट्ठे होंगे तो एक भी एक दूसरे के वजन से दब के मर सकता है। तो आपको सबसे पहले टेम्परेचर को मेंटेन करना होगा। गर्मियों में तो कोई दिक्कत नहीं होती दोस्तों, मैं बता दूं आपको, गर्मियों में तो आपको टेम्परेचर मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको फ़ैन लगा देना है जिससे कि गर्मी नहीं लगे चिक्स को। तो दोस्तों साइड से आपको जो कवरिंग करना है, जैसे आपने जाली लगा दिया है और गर्मी में लू चलती है, गर्म गर्म हवाएँ, उसको रोकने के लिए आप एक जो पर्दा लगा सकते हैं, जो कि पॉलीथीन का पर्दा लगा देंगे, और जिससे कि ऑक्सीजन का उससे लेवल कम नहीं होगा, आराम से उसमें से ऑक्सीजन चिक्स ले सकते हैं। तो दोस्तों एक जो अब अगर आप इस बिजनेस नया नया आप डालना चाह रहे हो तो जो चिक्स हैं आप कम चिक्स खरीद के अपना बिजनेस छोटे से एरिया में आप इस, स्टार्ट कर सकते हैं, जिससे कि अगर आपको लॉस भी ना होगा। अगर लॉस भी होगा तो आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि एक चिक्स का जो प्राइस है दोस्तों वो ग्यारह से बीस रुपये के समथिंग बीच में मिल जाता है। और दोस्तों इसमें आपको जब आपका जो शेड है जो चालू हो जाएगा तो उसमें आपको लाइटिंग की व्यवस्था करनी होगी। अगर आपके पास लाइटिंग की व्यवस्था नहीं है तो सोलर पैनल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो।